Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ख़ास रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज हम बिना आटा गूंदे बहुत ही आसानी से liquid dough से बहुत कम समय में ढेर सारी रोटियाँ बनाकर तैयार करेंगे। ये रोटियाँ काफ़ी सॉफ्ट होती हैं और इन्हें tortilla या टोटिया बोला जाता है। इन्हें हम बहुत सी रेसिपीज़ जैसे टोकोज़, frankie, रैप और रोल वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बोल लिया है और एक बोल में मैं एक कप मैदा डाल रही हूँ और अब इसमें जा रहा है आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच ही मैं इसमें डालूँगी चीनी और एक चम्मच इसमें जाएगा ऑयल। आपको मस्टर्ड ऑयल का यूज़ नहीं करना है, बाकी कोई भी ऑयल जो आप खाते हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा half table spoon milk powder. ये मिल्क पाउडर डालना ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, बट इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा रोटियों का। अब हमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर लेने हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स करना है आपको। और मिक्स करने के बाद अब हमें इसका घोल तैयार करना है। तो ये मैंने एक कप पानी लिया है। जितना हमने मैदा लिया है उतना ही हमें पानी लेना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जिस बर्तन से आप मैदा मेज़र कर रहे हैं उसी से आपको पानी भी मेज़र करना है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है वरना इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी। तो पानी थोड़ा-थोड़ा डालें और मिक्स करते जाएं ताकि इसे लम्स फ्री एकदम बढ़िया बैटर ये बनकर तैयार हो। तो आप देख सकते हैं कि मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और मिक्स करती जा रही हूँ। तो इसमें थोड़ा पानी और डाल देते हैं और अब इसे भी हम मिक्स कर लेते हैं। और अब आपको इसे बहुत ही अच्छी तरीके से फेंटना है ताकि इसे इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ वगैरह ना रहें और एकदम बढ़िया ये बैटर बनकर तैयार हो। ये देखिए बैटर बहुत ही अच्छा है, एक भी गुठली नहीं दिखाई दे रही है हमें। तो अब जो कप में पानी बचा है वो सारा हम डाल देंगे इसमें। तो अब इस पानी को भी हम इसमें मिक्स करेंगे और ये एकदम परफेक्ट बैटर हमारा tortilla के लिए तैयार हो चुका है। यहाँ पर बस आपको इसी बात का ध्यान रखना है कि जितना मैदा उतना ही पानी। बैटर पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। आपको एक बार मैं इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए और इसे बनाने के लिए मेज़रमेंट मैंने आपको बता दिया जो कि एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पर हम इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर देते हैं और पाँच मिनट के बाद हम इसे tortilla यानी कि अपनी चपातियाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ और ये बैटर एकदम परफेक्ट है। ये देखिए। तो बस अब हमें कुछ नहीं करना है, गैस पर रखना है एक तवा और तवा को गर्म कर लेना है। तो तवा हमने गर्म कर लिया है। तो अब मैंने ये एक लैडल भरकर बैटर लिया है और तवे पर डाल दिया है।
अब हल्के हाथों से हमें लैडल को इस तरीके से घुमाना है और ये गोल गोल tortilla बनाकर तैयार कर लेना है। अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सिकने देते हैं। अब ये देखिए, ऊपर से ये धीरे धीरे सूखने लगा है। अब तब तक ये पूरा सूखेगा ना, तब तक एक तरफ से सिकने दें। अब ये देखिए, ऊपर से सारा ये सूख चुका है और इसने जो साइड्स है ना वो भी छोड़ दिए हैं। तो इस स्टेज पर आपको इसे पलट देना है और पलटने के बाद दूसरी तरफ से भी इसे थोड़ा सा हम सिकने देते हैं। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम इन्हें सेक कर तैयार करेंगे। दोनों तरफ से हल्का हल्का दबा दबा कर सेकने से इस पर हल्के हल्के स्पॉट्स आ जाएंगे और बस इतना ही हमें सेकना होता है, बहुत ज़्यादा डार्क इन्हें नहीं सेकना होता है, क्योंकि जब हम दूसरी रेसिपीज़ इनसे तैयार करते हैं ना, जैसे टोकोज़, frankie या रैप वगैरह, तब भी इन्हें बटर या घी के साथ सेका जाता है, इसलिए आप इन्हें थोड़ा ही सेकें। अब ये देखिए, ये जो tortilla है ना, ये फूलने लगे हैं और इनके ऊपर हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट भी आ चुके हैं। तो इसका मतलब ये पूरी तरीके से तैयार हो गए। इससे ज़्यादा इन्हें नहीं सेकेंगे वरना ये थोड़े टाइट हो जाएंगे और हमें एकदम सॉफ्ट tortilla रखने हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे क्योंकि ये दोनों ही तरफ से सेक चुके हैं। तो निकाल लेते हैं इन्हें और इन्हें निकालने के बाद आपको इन्हें एक कपड़े में दबा कर रखना है। तो मैंने ये कपड़ा लिया है, इसके ऊपर मैं ये tortilla रखूँगी। ये देखिए, ये रख दिया और इसे कपड़े से ही हम ढक देंगे ताकि से ये जो हमारे tortilla है ना, ये एकदम सॉफ्ट रहें। तो इन्हें कवर कर दिया है मैंने। अब फिर से मैं आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए, मैंने एक लैडल भरकर बैटर डाला है तवे पर और हल्के हाथों से ये लैडल मैं इसके ऊपर घुमा रही हूँ बैटर के ऊपर। और ये देखिए, हमने गोल गोल tortilla तैयार कर लिया। सिकने देते हैं इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर। अभी हम इसे नहीं पलटेंगे, जब ये ऊपर से एकदम से ड्राई हो जाएगा ना, तब हम इसे पलटेंगे। तो सिकने देते हैं इसे। और ये देखिए, ऊपर से एकदम ड्राई हो चुका है और इसने जो साइड्स है ना वो भी छोड़ दिए हैं। जब ये सिक जाता है ना एक तरफ से, तो ये किनारे छोड़ने लग जाता है और इसके किनारे छूटने लगे हैं। तो बस अब हम इसे पलट देते हैं। और ये देखिए, बहुत ही अच्छा कलर आ गया है नीचे से। तो दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा सिकने दें और फिर उसके बाद आप दूसरी तरफ से भी इसे पलट दें। ये देखिए, हल्के हल्के से स्पॉट आ चुके हैं। बस अब दोनों तरफ से हल्का हल्का सा इस तरीके से दबा कर हम इसे सेक कर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क इसे नहीं करना है। अब यहाँ पर दोनों तरफ से मैंने हल्का हल्का सा इसे दबा कर सेक लिया है और ये एकदम परफेक्ट सिक चुका है। तो बस अब मैं आपको इसे पलट कर दिखा देती हूँ और फिर हम इसे निकाल लेंगे। ये देखिए, एकदम परफेक्ट ऐसे ही tortilla हम मार्केट से लाते हैं ना। सबसे अच्छी बात यह है कि इन रोटियों को बनाने में टाइम नहीं लगता, बहुत ही जल्दी सिक जाती हैं ये। कम समय में काफ़ी सारी रोटियां आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो रख देते हैं इसे हम कपड़े के अंदर। अब इसी तरह सारे tortilla हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं।
तो यहाँ पर मैंने इन्हें बनाकर तैयार कर लिया और आपको दिखा देती हूँ कि ये कितने सॉफ्ट हैं। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट, सेम ऐसे बने हैं जैसे हम मार्केट से लाते हैं। आपको इसे रोल कर कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट रोटी है, एकदम नरम। तो आप भी अपने घर पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली।